Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज मैं आपके साथ जशन की वीडियो शेयर कर रही हूँ, हेयर वॉश की वीडियो शेयर कर रही हूँ। जशन को करवाया मैंने हेयर वॉश, वन वीक हो चुका है उसे हेयर वॉश करवाए हुए। तो विंटर में मैं उसे वीक में एक बार ही हेयर वॉश करवाती हूँ और थोड़ा सा गर्म पानी ही मैं यूज़ करती हूँ क्योंकि उसके बाल काफ़ी ज़्यादा हैवी हैं, ऑयलिंग बहुत ज़्यादा उसके बालों में हुई होती है, जिस वजह से ना मैं थोड़ा गर्म पानी ही यूज़ करती हूँ। उसके बाल अच्छी तरह से नीट एंड क्लीन हो जाते हैं। तो हेयर वॉश के लिए मैं आयूर हर्बल शैम्पू का यूज़ करती हूँ। समर एंड विंटर दोनों में मैं यही वाला शैम्पू यूज़ करती हूँ। इसकी बड़ी बॉटल मैं लोकल मार्केट स्टोर से बाई कर लेती हूँ, जो मेरी काफ़ी टाइम चल जाती है। बहुत ही अच्छा वाला शैम्पू है। कई लोग कमेंट करते हैं कि इससे हमारा हेयर फॉल होने लग गया, इसमें केमिकल बहुत ज़्यादा है। तो गाइज़ आप भी जशन को दो ढाई साल से देख रहे हैं, आप सबको पता है कि मैं जशन को यही वाला शैम्पू यूज़ करती हूँ, इसी से उसके बाल इतने ज़्यादा हेल्दी हुए हैं। तो जशन के बालों में ऑयल बहुत ही ज़्यादा लगा हुआ है, तो मुझे शैम्पू का यूज़ दो बार करना है। पहली बार जब मैं शैम्पू करूँगी तो शैम्पू इतना ज़्यादा लेदर नहीं करता है क्योंकि झाग झाग भी नहीं होती है और उसके बाल बहुत ज़्यादा गंदे हैं। इसके बाद मैं दोबारा उसके बालों पर शैम्पू करूँगी। फ़र्स्ट टाइम शैम्पू करने से जस्ट ऑयल निकल जाता है, डस्ट निकल जाती है। तो जब मैं सेकंड टाइम उसके बालों पर शैम्पू लगाऊंगी तो शैम्पू बहुत ही अच्छा लेदर करता है, झाग बड़ी अच्छी होती है और बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाते हैं। जशन के बालों पर ना तो मैं कंडीशनर का यूज़ करती हूँ, ना ही मैं सीरम का यूज़ करती हूँ, जस्ट आयूर शैम्पू और इसके बाद ऑयलिंग। ऑयलिंग मैं मस्टर्ड ऑयल से भी कर लेती हूँ, आंवला ऑयल, कोकोनट ऑयल, ये तीनों ऑयल ही मैं यूज़ करती हूँ। आप चाहें तो ये तीनों ऑयल में कैस्टर ऑयल थोड़ा सा मिक्स करके भी आप यूज़ कर सकते हैं, फिर भी आपको बहुत अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। अगर आपको हेयर फॉल बहुत ही ज़्यादा हो रहा है तो आप ये सभी तीनों ऑयल में थोड़ा सा कैस्टर ऑयल मिक्स कीजिए, विटामिन ई का एक कैप्सूल ऐड कीजिए और आपके बाल इतने ज़्यादा सुंदर हो जाएंगे, हेयर फॉल आपका बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो गाइज़ आप जशन के बालों की लेंथ देख सकते हैं कि उसके बाल कितने ज़्यादा लंबे हो गए हैं, बहुत ही ज़्यादा बाल उसके लंबे हुए हैं। संभालने हमें बहुत ज़्यादा संभालने में बड़ी ज़्यादा मुश्किल होती है। तो गाइज़ अब मैं सेकंड टाइम जशन के बालों पर शैम्पू लगा रही हूँ। जब मैं सेकंड टाइम शैम्पू करूँगी तो काफ़ी अच्छा लेदर करता है, बाल बिल्कुल उसके नीट एंड क्लीन हो जाएंगे। एक वीक मुझे बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी हेयर वॉश करवाने की। ऑयलिंग करने के बाद मैं उसे जूड़ा करूँगी, उसे पटका वेयर करूँगी। रूटीन में जशन पटका वेयर करके ही रखता है। तो देखिए शैम्पू कितना अच्छा लेदर कर रहा है, काफ़ी अफोर्डेबल शैम्पू है। ईज़िली लोकल मार्केट स्टोर से भी इसे आप बाई कर सकते हैं और ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। मुझे इस शैम्पू के रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो गाइज़ इस तरह से जशन को मैंने हेयर वॉश करवाया है।
तो गाइज़ इसके बाद मैंने उसके बालों पर अच्छी तरह से पानी डाला है ताकि सारा शैम्पू बालों में से निकल जाए। बिल्कुल भी शैम्पू बालों में नहीं रहना चाहिए। कोई भी कंडीशनर का यूज़ मैंने नहीं किया क्योंकि मुझे ऐसी कोई नीड लगती नहीं है कंडीशनर यूज़ करने की। शैम्पू से ही उसके बाल काफ़ी ज़्यादा अच्छे हो जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हो जाते हैं। काफ़ी टाइम से मैं यही वाला शैम्पू यूज़ कर रही हूँ, मैंने कोई और शैम्पू ट्राई भी नहीं किया। मुझे इसके रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो अगर आप भी कोई अच्छा शैम्पू ट्राई करना चाहते हैं तो आप आयुष शैम्पू ज़रूर यूज़ करके देखिए, इसके रिज़ल्ट बहुत ही अच्छे हैं। तो देखिए गाइज़ इसी तरह से मैंने जशन को हेयर वॉश करवाया है। इसके बाद मुझे टावल ड्राइंग करनी है। तो जशन के बालों पर मैं बहुत ज़्यादा टावल ड्राइंग नहीं करती हूँ क्योंकि टावल ड्राइंग करने से बाल काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाते हैं। वेट हेयर तो वैसे भी हमारे काफ़ी ज़्यादा वीक होते हैं, तो वेट हेयर पर ना तो हमें कॉम्बिंग करनी चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा टावल ड्राइंग करनी चाहिए। मैं बिल्कुल थोड़ी सी ही उसके बालों में टावल ड्राइंग करती हूँ ताकि जो पानी है ना वो उसके बालों में से निकल जाए। इसके बाद मैं जशन को छत पे भेज देती हूँ। धूप से उसके बाल बहुत ही अच्छी तरह से ड्राई हो जाते हैं। ड्रायर का मैं यूज़ नहीं करती हूँ, कम से कम तीन घंटे उसके बालों को सूखने में लगते हैं। थोड़ी सी ही मैंने टावल ड्राइंग की है ताकि पानी सारा बालों में से निकल जाए। इसके बाद धूप में जशन के बालों को मैं सूखने दूँगी, नेचुरली उसके बालों को एयर ड्राई होने दूँगी। होप गाइज़ आपको जशन की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। प्लीज़ गाइज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें क्योंकि जशन की वीडियो मैं सिर्फ़ और सिर्फ आपके लिए बनाती हूँ। तो होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और आप वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी, तब तक के लिए thank you, bye.